Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है और शॉर्ट वीडियो है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आने वाले तीन दिनों में आपने अगर कोई सपना देखा है तो वो किस हद तक सच होने वाला है, क्या शुभ और अशुभ परिणाम आपको उस सपने के मिलने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं बिना देरी करें। सबसे पहले आपको स्क्रीन पर तीन फ्लावर दिखाई दे रहे होंगे। इन तीन फ्लावर्स में से कोई एक फ्लावर आप चूज कर लीजिए। देखते हैं आपने कौन सा सपना देखा है और वो सपना आपको क्या परिणाम देने वाला है। तो एक फ्लावर तो आपने चूज कर ही लिया होगा। आप अपने ईश्वर से प्रार्थना करिए कि हे भगवान, जो भी संकेत आप हमें देने वाले हैं वो अच्छे हो और अगर बुरे भी हो तो हमें उन संकेतों से, उन बुराइयों से लड़ने की ताकत दे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सबसे पहले नंबर का फ्लावर जिस किसी ने भी चूज़ किया है, नंबर वन फ्लावर। देखिए दोस्तों, अगर आने वाले तीन दिनों में आपने अपने सपने में सांप को देखा है तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर आपने सपने में अपने सांप को देखा है तो आपको बहुत ज़्यादा गुड न्यूज़ मिलने वाली है। फाइनेंशियल कंडीशन आपकी अच्छी होने वाली है। सपने में सांप दिखने का यही मतलब होता है कि आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में सब कुछ ठीक चल रहा है और आने वाले समय में कोई बहुत ही सुखद घटना आपके साथ होने वाली है। कहीं से आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देकर जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों, यह भी बताता है ये सपना कि आपको बहुत जल्दी धन संबंधी कोई लाभ होने वाला है। देखिए, सेकंड नंबर का सपना आपका, अगर आपने सपने में अपनी ही मौत को देखा है या किसी अन्य जो आपका फ्रेंड है, रिलेटिव है, उसकी मौत को देखा है तो इसका मतलब ये होता है कि उसकी उम्र बढ़ गई है, ईश्वर ने उसे जीवन दान दिया है। तो अगर किसी की मौत का अगर आप सपना देखें तो बिल्कुल टेंशन ना लीजिए। अगर आपने आने वाले तीन दिनों में सपना देखा है तो उस व्यक्ति के लिए वो जीवन दान साबित होगा जिस व्यक्ति का आपने सपना देखा है। इसके साथ ही तीसरे सपने की बात करें तो सपने में अगर आपने किसी करीबी की मौत को देखा है तो निश्चित तौर पर ये बुरा संकेत है। इसका मतलब है कि आपके निजी और व्यवसायिक रिश्तों में मुसीबतें आने वाली, उस व्यक्ति की तो उम्र बढ़ने वाली, लेकिन उस व्यक्ति के साथ जो आपका रिश्ता है, दैनिक दिनचर्या में आपको सावधानी रखनी, क्योंकि उससे लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, साथ ही उससे अनबन होने की भी संभावना है। वो उस व्यक्ति से आप बिल्कुल बहस ना करें। अगर वो व्यक्ति आपको सपने में इस तरह से दिखाई दे रहा है तो उससे ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से बातें करने की कोशिश करिए, उससे बहसबाजी बिल्कुल मत करिए, क्योंकि उससे आपका रिश्ता टूटने की नौबत आ सकती है।
अब बात करें सेकंड नंबर फ्लावर की। सेकंड नंबर का फ्लावर जिस किसी ने भी चूज़ किया है, तो अगर आपने सपने में किसी को रोता हुआ देखा है और खुद को भी रोता हुआ देखा है या चिल्लाते हुए देखा है, तो ये बताता है कि आप अपनी असली ज़िंदगी में बहुत परेशान हैं। आप बहुत ज़्यादा बेचैन रहते हैं, दुखी है, पीड़ित है, उलझे हुए हैं, तनाव में हैं, ऐसी भावनाओं से आप घिरे हुए हैं और भविष्य में ऐसा आपके साथ हो भी सकता है अगर आप खुद को रोता हुआ पाते। अगर सपने में कोई आपका पीछा कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अपनी लाइफ में किसी समस्या को सुलझाने की बजाय उससे भाग रहे हैं या भागना चाह रहे हैं, लेकिन आपका कदम ही नहीं उठ रहा। तो इसका मतलब यह है कि आपके अंदर आत्मविश्वास की बहुत कमी है। तो टेंशन मत लीजिए, अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा कर रखिए। साथ ही दोस्तों, अगर आने वाले तीन दिनों में आपने सपने में बिल्ली को देखा है तो इसका भी दिखना बेहद अशुभ माना जाता है। सपने में बिल्ली दिखने का मतलब यही होता है कि आपको किसी से धोखा मिलने वाला या फिर मिल चुका है। देखिए, धोखा मिलने के संकेत बिल्ली देती है हमको, क्योंकि वो एक मालिक पे बिल्कुल नहीं टिकती है, वो एक से दूसरी जगह जाती रहती है। तो सेकंड नंबर जिस किसी ने भी चूज़ किया है उनके लिए बिल्कुल टेंशन मत लीजिए दोस्तों, सब सही होगा, बस पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए। चलिए अब थर्ड नंबर की बात कर लेते हैं। थर्ड नंबर का फ्लावर जिस किसी ने भी चूज़ किया है, तो अगर सपने में आपने देखा है कि आप न्यूड हैं, तो इसका मतलब यह है कि आपके साथ भविष्य में अपमानित, शर्मिंदा या फिर आहत या अपना ही कोई आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, तो ये जो आपका सपना है हो सकता है आने वाले भविष्य में सच भी हो या नहीं भी हो। ये कार्ड बता रहा है थोड़ा मिला-जुला प्रभाव कि अगर आपने अपने आप को न्यूड देखा है तो आप थोड़ा अपमानित फील कर सकते हैं आने वाले फ्यूचर में, लेकिन अगर आपने अपने आप को सजते संवरते हुए और बहुत अच्छे तरीके से देखा है तो इसके बहुत अच्छे संकेत आपको आने वाले फ्यूचर में मिलने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, कोई मृत व्यक्ति अगर आपको कुछ दे रहा है भविष्य में तो आपको उसका बहुत आर्थिक लाभ होने वाला है। अगर सपने में कोई आपका करीबी जिनकी डेथ हो चुकी है, लेकिन वो आपको सपने में कोई चीज़ दे रहे हैं जो शायद आपने देखी भी नहीं हो, देखी भी नहीं हो, तो वो बहुत अच्छा संकेत माना जाता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर सपने में आप खुद को ऊंचाई से गिरते हुए देख रहे हैं तो आने वाले समय में आपको असफलता और मुश्किलों का सामना पड़ना करना पड़ेगा। इसके साथ ही अगर आपने किसी बच्चे को देखा है, मतलब ये बहुत अच्छा संकेत है, कोई खास परिजन आपके पास आने वाला है और सपने में किसी बच्चे का दुलार प्यार करते हुए अगर आप देख रहे हैं तो कोई बड़ी गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है। तो टेंशन मत लीजिए, जो भी समय आएगा हमें उसमें पॉजिटिव रहना है। सपने सपने होते हैं, हो सकता है इन सपनों का मतलब सही भी हो, लेकिन अगर सही नहीं भी हो हो भी तो हमें पॉजिटिव बने रहना है, ईश्वर पर भरोसा करना है, वो हमारे साथ कभी गलत नहीं करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक करेगा, कमेंट सेक्शन में जय माता दी राधे राधे टाइप जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।